नमस्कार दोस्तों, MediFAQ चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के इस विषय में हम गोखरू फल के बारे में बातचीत करेंगे, जिसे संस्कृत में गोक्षुर, मराठी में सराठे, पंजाबी में बखड़ा और बंगाली में गोखरी नाम से जाना जाता है। आज मैं आपको इस गोखरू फल के विषय में विस्तार से बताऊंगा। यही फल गोखरू का सबसे अधिक उपयोगी भाग है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आयुर्वेद ग्रंथों में इसके क्या-क्या गुण और क्या-क्या लाभ बताए गए हैं, किन-किन रोगों में ये कार्य करता है और कुछ बेहद ही खास गोखरू के नुस्खे भी आपके साथ साझा करूंगा। इन सब के अलावा मैं आपको बताऊंगा कि किन-किन लोगों को गोखरू का प्रयोग नहीं करना चाहिए। यदि गोखरू का प्रयोग करते हैं तो उस समय आपको किन-किन सावधानियों का विशेष तौर पर ध्यान रखना है, क्योंकि ये सारी जानकारियाँ आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि दोस्तों कुछ ऐसी जानकारियाँ भी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली हैं जो आपने शायद ही इंटरनेट पर कहीं देखी या सुनी होगी। तो बिना देर किए शुरू करते हैं। आयुर्वेद के ग्रंथ चरक संहिता में गोखरू का वर्णन मूत्र व संस्थान से संबंधित रोगों को दूर करने के साथ-साथ वात विकारों को दूर करने के लिए किया गया है। आचार्य ने गोखरू के फल को वृक्ष माना है, अर्थात जिस पदार्थ के सेवन से शरीर में बल वीर्य की वृद्धि हो, जिसके सेवन से मन में आनंद की उत्पत्ति हो, ऐसी चीज़ों को वृक्ष माना जाता है। गोखरू की बीज की तासीर ठंडी होती है और मूत्र की मात्रा को बढ़ाने का ये कार्य करता है। अत्यधिक शक्तिवर्धक वातपित्त विकारों में गोखरू लाभ प्रदान करता है। शरीर में कहीं पर भी मौजूद सोजन, नेत्र विकार, जोड़ों का दर्द या विभिन्न प्रकार के वात समस्याओं को दूर करने के लिए गोखरू के बीज का बहुत ही सुंदर प्रयोग किया जाता है। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं गोखरू के कुछ बेहद ही आसान परंतु अत्यंत प्रभावशाली नुस्खों के बारे में। पेशाब में रुकावट या फिर पेशाब करते समय दर्द या जलन की अनुभूति होना। दोस्तों, ऐसी अवस्था में गोखरू चूर्ण का प्रयोग गन्ने के रस के साथ किया जाए, ऐसा करवाने मात्र से ही लाभ की प्राप्ति हो जाती है। और अगर स्थिति बहुत ही अधिक विकट है, बहुत अधिक पुरानी है, तो ऐसी अवस्था में चंद्र प्रभावती, चंदना शव जैसी औषधियों का प्रयोग भी गोखरू चूर्ण के साथ करवाया जा सकता है और निश्चय ही बहुत ही प्रभावशाली तरीके से यह लाभ दर्शाती है। इसके प्रयोग से मूत्र व संस्थान से संबंधित लगभग लगभग हर प्रकार की समस्या दूर हो जाती है। मूत्र व संस्थान से संबंधित समस्याओं में गोखरू उन औषधियों में आती है जिनका विचार सर्वप्रथम इस प्रकार की समस्या में किया जाता है। पुरुष अंगों में तनाव की कमी, ऐसी अवस्था में गोखरू के बीज को दरदरा कूट लीजिए, उसे लगभग 300 से 400 एम एल दूध के अंदर खूब अच्छे से पका लीजिए। आपको दूध तब तक पकाना है जब तक दूध की मात्रा एक बटे चार ना रह जाए। फिर इसमें मिश्री मिलाकर आप इसे खा लीजिए।
दोस्तों, दिन में दो बार आपको लगातार 40 दिनों तक ये करना है। ऐसा प्रयोग करने मात्र से प्रजनन अंगों में तनाव की कमी की समस्या निश्चय ही दूर हो जाती है। इस प्रयोग को आप धातु रूप की अवस्था में भी कर सकते हैं, अर्थात इसे वीर का अनैच्छिक रूप या इच्छा के विरुद्ध अपने आप ही निकल जाना, ऐसी अवस्था में ये प्रयोग बहुत ही उत्तम लाभ दर्शाती है। वहीं पर दोस्तों, इसका प्रयोग वीर्य में शुक्राणु की कमी अवस्था में भी किया जा सकता है। तब दोस्तों, गोखरू चूर्ण के साथ आप सतावर चूर्ण को भी मिलाकर प्रयोग में लाते हैं तो आपको ज़्यादा लाभ प्रदान होता है। इसके अलावा दोस्तों, आपको यदि वजन की कमी, धातु दुर्बलता, वीर का पतलापन या फिर उसकी कमी होती है तो ऐसी अवस्था में गोखरू, सतावर, वैदारी का तिल तीनों चीज़ों को बराबर मात्रा में कूट कर आप बारीक चूर्ण बना लीजिए और इन चूर्ण के वजन के बराबर आप इसके अंदर पिसी हुई मिश्री का चूर्ण मिला लीजिए। मात्र 40 से 60 दिनों तक उसे 5 ग्राम की मात्रा में इस नुस्खे का प्रयोग आपको दूध के साथ करना है। इन समस्याओं से मुक्ति तो दिलाएगा ही, साथ ही साथ आपके बल और वीर्य की अनुभूति रूप से वृद्धि करेगा। परंतु आपको ध्यान यहाँ पर ये रखना होगा कि आपका पाचन तंत्र इन सभी नुस्खे के प्रयोग के दौरान तंदुरुस्त बना रहे। और इसी के अलावा दोस्तों, पथरी की अवस्था में गोखरू का प्रयोग तुलसी की दाल के साथ मिलाकर करना बहुत ही लाभदायक रहता है। मात्र तीन से चार बार दाल का सेवन गोखरू चूर्ण के साथ करने मात्र से ही गुर्दे की पथरी या पेशाब की थैली में मौजूद पथरी का कट कर बाहर निकलना प्रारंभ हो जाता है। और इसके अलावा पथरी की अवस्था में गोखरू का चूर्ण प्रयोग भेड़ या बकरी के दूध के साथ भी करवाते हैं। इस प्रयोग से भी पेशाब की थैली में मौजूद पथरी मूत्र मार्ग के रास्ते बाहर निकलना प्रारंभ हो जाता है। इन सब के अलावा जोड़ों का दर्द या फिर सोजन की अवस्था, ऐसी अवस्था में गोखरू चूर्ण और आरंड पाक इन दोनों को बराबर मात्रा में मिलाकर आप दूध के साथ प्रयोग करेंगे तो ऐसा करने मात्र से ही आपको लाभ की प्राप्ति दिखाई देगी। दोस्तों, ये बेहद ही सरल परंतु अत्यंत प्रभावशाली प्रयोग है। इसके अलावा बहुत से लोग दावा करते हैं कि गोखरू का प्रयोग टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने का कार्य करता है, मगर दोस्तों मैं बिल्कुल ऐसा नहीं मानता। मुझे इस प्रकार के परिणाम मात्र गोखरू का प्रयोग करवाने पर अपने किसी भी रोगी में नहीं प्राप्त हुए हैं। लेकिन हाँ, गोखरू के प्रयोग से यौन उत्तेजना में अवश्य वृद्धि होती है। पुरुष प्रजनन अंगों में तनाव अवश्य अधिक आता है, परंतु टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने में मुझे कोई भी प्रमाण आज तक नहीं मिला है। तो ऐसे में टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने के उद्देश्य से मैं गोखरू का परामर्श आप सभी को नहीं देना चाहता।
हाँ, खिलाड़ी इसका प्रयोग अवश्य कर सकते हैं, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, क्योंकि गोखरू में मौजूद तत्व सूजन कम करते हैं, चोट आदि के प्रभाव को दूर करने का कार्य करते हैं, उनकी चुस्ती फुर्ती में वृद्धि करते हैं, हृदय और अन्य महत्वपूर्ण अंगों को भी बल प्रदान करने का कार्य करते हैं। अर्थात खिलाड़ियों में इसका अवश्य लाभ प्राप्त होता है। जहाँ तक बात की जाए इस औषधि के साइड इफ़ेक्ट की, तो बहुत अधिक मात्रा में इसका प्रयोग गुर्दे या फिर तिल्ली पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। तो दोस्तों, इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। वहीं जिन लोगों को कफ प्रकृति अर्थात जिन लोगों की तासीर ठंडी है, ऐसे लोगों को गोखरू का प्रयोग हानि भी पहुंचा सकता है। तो दोस्तों, आप इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा कि यह ठंडे तासीर की औषधि है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और यदि कोई आप अपना सुझाव या फिर कोई हमसे सवाल करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप हमसे कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए। Have a nice day.